हर हर महादेव, Shree Shivay नमस्तुभ्यम। आज वीडियो में जानेंगे गुरुदेव ने अपनी इन दिनों चल रही कुरुक्षेत्र की कथा में बताया है एक ऐसे व्रत के बारे में जो विशेष रूप से एक महिला को करना ही चाहिए, क्योंकि पति की इससे लंबी आयु होती है। पुत्र जो है वह पढ़ाई में मन न लगाता हो या किसी कारण से अल्पायु हो या उसकी जीवन में जो बीमारियां हैं वह बार बार उसे परेशान करती हों, पति का भी जो है कार्य इत्यादि न चल रहा हो, वह भी बार बार किसी कारणवश बीमार चलते हों या कोई भी कारण हो सकता है। पति और पुत्र की लंबी आयु के लिए यह जो है व्रत अपने आप में अद्भुत है। इस व्रत के प्रभाव से जो है विष का जो बीमारी का विष है वह पूर्ण रूप से हरण हो जाता है और इस व्रत के प्रताप से पति की लंबी उम्र और पुत्र की जो है स्वास्थ्य और विद्या में जो है दिन प्रतिदिन वृद्धि होती जाती है। यह व्रत जो जानते हैं, करते हैं, उन्हें इसका प्रभाव पता ही है। इस व्रत का प्रभाव, इस व्रत का वर्णन जो है वेद शास्त्रों में प्राचीन समय से ही मिलता है। इस व्रत का नाम है पूर्णिमा का व्रत। पूर्णिमा का व्रत गुरुदेव बताते हैं अपने आप में अद्भुत है। अब जानते हैं पूर्णिमा का व्रत कब से शुरू करना चाहिए। पूर्णिमा का जो व्रत है माघ पूर्णिमा से भी शुरू किया जा सकता है, शरद पूर्णिमा से भी शुरू किया जा सकता है। कैसे करना है यह भी जान लीजिए। गुरुदेव बताते हैं, अन्य वीडियो में बताया है गुरुदेव ने कि इसे इस दिन से आरंभ करना चाहिए। प्रातःकाल उठ जाइए, ब्रह्म मुहूर्त में लाल या पीले रंग के या सफ़ेद रंग के वस्त्रों का चयन कर लीजिए, क्योंकि चंद्रदेव को जो है सफ़ेद रंग बेहद प्रिय होता है, तो सफ़ेद रंग के वस्त्रों का आपको चयन करना है। उसके पश्चात पूरे दिन जो है भगवान श्री हरि विष्णु के नामों का जाप करना है। सुबह के समय में भी आप पूजन कर सकते हैं। एक पट्टे के ऊपर आपको श्री हरि विष्णु की जो है मूर्ति स्थापित कर लेनी है। पीले रंग की वस्तुएं उन्हें अर्पित कीजिए। भोग के रूप में आप जो भी बना सकते हैं। माता लक्ष्मी का पूजन कीजिए, सत्यनारायण भगवान की कथा का श्रवण कीजिए। पूरे दिन इसी तरह निराहार व्रत करना है। शाम के समय जो है चंद्रदेव को दूध मिश्रित जल से अर्घ देना है और चंद्रदेव के मंत्रों का जाप करना है। ओम चंद्रदेवाय नमः या ओम सोमेश्वराय नमः या अन्य मंत्र जो आपको आते हैं उन्हें जाप करते हुए चंद्रदेव को अर्घ देना है और चंद्रदेव को अर्घ देते हुए मन की कामना कहनी है। और सुबह के समय में जब आप या शाम के समय में जब सत्यनारायण भगवान की कथा तो शाम को सुनी जाती है, पढ़ी भी जाती है, लाभकर होता है। जब आप पूजन करेंगे तब भी अपने मन की कामना अवश्य करेंगे। इस तरह से जो है इसकी पूजा विधि है। इस व्रत में जो है नमक नहीं खाया जाता, पूर्ण रूप से वर्जित माना जाता है। इस तरह से इस व्रत को सरल तरीके का यह व्रत होता है। आवश्यक रूप से एक महिला को धारण करना ही चाहिए। बहुत सरल विधि होती है और इस व्रत का प्रभाव अद्भुत होता है। वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही हो, कोई आपके मन में सवाल हो तो अवश्य पूछिएगा। कमेंट्स बॉक्स में हर हर महादेव लिखना ना भूले। जय माता दी।